इंदोर की बात करेंगे जहां इंदोर में कुरोना काल में एक टी आई की गाजे बाजे के साथ विदाई का मामला सामने आया है जो इसके बाद जाज के आदेश दिये गए मलहार गंज के टी आई संजय मिश्रा को इस तरह बैंड बाजे के साथ विदाई दी गई है कोरोना के चलते हैं सभी तरह के सारुजनिक और धार्मिक कारकम बंध हैं उसके बावजूद एक टियाई की इस तरह से विदाई ये बताने के लिए परयाथ है कि कोरोना को लेकर पुलिस कितनी सम्विधन शील है हाला कि अभी हैं मामला सामने आने के बाद 14 गंते में जाच के आदेश दे दिये गए हैं पुलिस ने लगातार पुलिस कर्मी अगर पुलिस कर्मी अगर पुलिस का उलंगन के उनके ब्रुद भी करवाई की गई है एक ठानप पारी को यहां से रिलीव किया जा चुका था लेकिन उसके बाद इस तरह का वीडियो संग्यान में आया है उस वीडियो को गंभिरता के लिया गया है CSP को उसके 24 गंटे के अंदर उसमें उसे प्रतिविधन मंगा गया है उसके बाद इसमें बिटारी के दूद करवाई की जाए तो कुरोना के इसकाल में जहां नियमों का पालन कराना जिनके कंधे पर जिम्मेदारी है बस वही उलंगन करने लगें तो भला कैसे भागेगा कुरोना सचन समदाता फून लाइन पर इस वक्त हमारे साथ इंदौर से मवजूद है सचन गाजे बाजे के साथ टी-ाई ये संजे मिश्रा की बिदाई की जा रही थी लगा तो ये था कि टी-ाई अपना कर्म करेंगे यानि जो उनका कर्तव्य है वो करेंगे करेंगे यहां से जाने के लिए लेकिन वो तो बड़ा एंजॉय कर रहे हैं जिनके कंधों पर जिम्मेदारी है वो ही कुरोना को कमिन कमिन कर रहे हैं तो भला कैसे भागेगा कुरोना जी बताना चाहूंगा कि आप जैसा वीडियो में देखा है आपने और अभी टी-वी स्क्रीन पे जो वीडियो चल रहा है उसके लावा पूरे कोविड में वो खोद ड्यूटी पे रहे हैं उनको एक एक चीज भारी की से मालूम है उसके पाउचूद भी इस तरीके का विजाई समारण राव आउजित करवाना या यूँँ बुले कि उनके फाले हैं इनके मुताबिक भी बहुत सारी चीजें मतलब मानी नी गई हैं कोविट की जो गाइडनाई ने उसके बावजूद भी आज इस तरीके से इनका वीडियो वाइरल होना सुभा से मतलब कल रात को जब ये इनकी विदाई हो री ती जब ये शिवपूरी के ले निकले था क्यों सचिन साफ है टी आई साहब आप बता रहे हैं खुद भी कोविट के समय ड्यूटी के दौरान अपने काम पर थे इन दौर को सम्विदन शीन तरीके से उन्होंने समझा भी होगा क्योंकि इन दौर में किस तरह से पेशेंट बड़े हमने देखा लेकिन आप पुलिस में हैं आप चाहते तो आपके समर्थकों को जो भी आपके चाहने वाले हैं उन्हें आप रोक सकते थे और यह परिशानी बता सकते थे कि यह समय अश्वक्त ठीक नहीं है लेकिन बजाए उन्होंने लोगों को दूर करने के रोकने के ना सोशल डिस्टेंसिंग ना किसी तहness का मास कि कोई इस बात पो जो उनके समर्थ तक जो उनके चाहने वाले थे वो यह चीछ भूल गए कि कोविट चल रहा है प्लस इस्टेट गवर्मेंट की सेंट्रल गवर्मेंट की गाइड लाइन है दूरी मनाना भी रिकटी ना करना इवन यहां तक की इंद और शेहर में मंदिरों के लिए भी मतलब नहीं खोले गए हैं उनों उसमें भी नॉम्स निकाले गाएं साथ में बैंड बाजा जो है उन लोगो इस पचली प्रतिबंद कर रहा है तरिफ वो भारात में वो भी मतलब जिस्की शादी होगी उसमें भी यह लोग वहां पर भी जाकर बैंड बग़रा नहीं बजा सकते हैं लेकिन यह सबसे वरा सवाल होता है कि इंको थाने बे बुलवा कि इस तरीके से बैंड बज़ाना सब बजवाना और शॉट में मुझे यह बताइए कि यह बैंड वाले यह व्यापारी जो भी इनके समर्थक यहां सिविल ड्रेस में भी नजर आ रहे है जाहरे उनके समर्थकी होंगे इन पर कोई कारवाई नहीं होगी डियाई जे साब से प्रेशनों नहीं पूछा गया मैं इनसे जब बात करी गई थी तो उनके बोला कि बोले जाज अभी चारी है 24 गंटे के अंदर CSP साब जो भी जाज पूरी कंपीर करके देंगे उसके बात आगे की कारवाई की जाएगी चलिए शुक्रिया जौनकारी के लिए तो जाच में क्या जो बैंड पाजे लेकर आए इस कोविड नाइटीन में जब की मना है बैंड हैंसम चीजों पर फिला है उसके अलावा जो व्यापारी यहां पर उनकी आव भगत करते हो नज़रा रहे विदाई समारों चल रहा था टियाई संजय मिश्राखा और वो भूल गए कि इस वक्त कोविड फैला हुआ है कोविड नाइटीन से पुरा देश जूच रहा है इन दोर जहां करोना कंट्रोल में नहीं है मुद्धिप्रदेश जहां करोना कंट्रोल में नहीं है ऐसी स्थती में ऐसी सिचुएशन में भ विदाई समारों की जरूरत नहीं फिलहाल विदाई कोरोना की हूनी चाहिए क्योंकि खुद भी वो कोविड के लिए ड्यूटी कर चुके हैं बावजुद उसके बड़ा इंजॉय कर रहे थे टियाई साथ देखिए